नमस्कार, जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोग देख रहे हो अपना ट्रस्टेड यूट्यूब चैनल। तो आप सभी लोग का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी लोगों को एक बहुत ही महत्वपूर्ण और डिमांडिंग वीडियो लेकर आया हूं। इस वीडियो के अंतर्गत हम आपसे आज बात करेंगे MP post office GDS की 2020 की वैकेंसी के बारे में। जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है कि एमपी, राजस्थान, हरियाणा और उत्तराखंड में Post Office की जो वैकेंसी है, जिसमें बीपीएम और ईबीपीएम के पद शामिल हैं। आप लोगों की दसवीं पास से वैकेंसी निकली है। लगभग चारों ही राज्यों के नोटिफिकेशन जारी हो चुके हैं। आज हम इस वीडियो के अंतर्गत आपसे बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक्स पर चर्चा करने वाले हैं। जैसे कि दोस्तों, फॉर्म भरना तो हमने आपको सिखा ही दिया, स्टेप बाय स्टेप किस प्रकार से भरना है। चॉइस फिलिंग के बारे में सारी वीडियोस बना चुके हैं। सारी वीडियो की लिंक राजस्थान, मध्य प्रदेश जितने भी सर्कल हैं सबकी वीडियो के लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे आपको। जो भी सर्कल की वीडियो देखनी है आप उसको देख लीजिए। बाकायदा मैंने आपको ये भी सिखाया कि इस प्रकार से एक ही रजिस्ट्रेशन नंबर से आप दो या तीन राज्यों में भी अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपने वो नहीं देखा, यदि आप चाहते हैं कि मुझे अप्लाई करना है तो आप लोग इन वीडियोस को देख सकते हैं। सभी लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, या फिर study circle Morena YouTube channel पर भी जाके आपको सारी वीडियोस मिल जाएंगी। फिलहाल दोस्तों, इस वीडियो के अंतर्गत हम आपसे चार टॉपिक पर चर्चा करेंगे कि आप लोगों को Post Office की वैकेंसी के लिए अगर आप बीपीएम या फिर एबीपीएम के पद पर सेलेक्ट होते हो तो आपको कितनी सैलरी मिलेगी। दूसरी चीज़ पर चर्चा करेंगे कि प्रमोशन आप लोगों का किस हिसाब से इसमें होता है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पर चर्चा करेंगे कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की यहाँ पर आपको जरूरत पड़ने वाली है। और चौथा ऑप्शन कट ऑफ। दोस्तों, कट ऑफ के ऊपर मैं बता दूं कि अलग अलग राज्यों के अलग अलग वीडियो, डिटेल वीडियो बना दिए हैं। अगर आपने वो नहीं देखे हैं उसको देख लीजिए। फिर भी इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो दोस्तों मैं बात करूंगा सैलरी के ऊपर। उससे पहले आपसे गुजारिश होगा, Post Office वैकेंसी जितने भी राज्यों में Post Office की वैकेंसी निकली है सभी राज्यों पर बड़ा कवरेज है हमारे चैनल का। तो आपसे गुजारिश होगा, post office GDS Madhya Pradesh, Rajasthan, Haryana, Uttarakhand समेत मध्य प्रदेश के या फिर भारत के कितने भी राज्यों में वैकेंसी निकली हो सब पे हमारा फोकस है। तो आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लें ताकि Post Office संबंध में जो भी अपडेट आए, जो भी खबर आए, सबसे पहले हम आपको बताएंगे। साथ ही आपकी हम मदद भी करेंगे कि इस प्रकार से चॉइस फिलिंग आपको करनी है। तो आपसे गुजारिश होगा वीडियो को अंत तक देखते रहें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ जितना हो सके शेयर कर दीजिए। तो दोस्तों, आप लोगों की अगर हम सैलरी की बात करें तो सैलरी आप लोगों को टीआरसीए के तहत मिलता है, यानी कि टाइम रिलेटेड कंटिन्यूटी अलाउंस। इसमें आप लोगों का साल का दो इंक्रीमेंट होता है। मैं आपको बता दूंगा ये कब होता है। पहले तो बात करेंगे सैलरी की। दोस्तों, मान लीजिए अगर आपने बीपीएम की पोस्ट पर अप्लाई किया और आप लोगों का Selection हो गया तो आप लोगों को दो टाइप की यहाँ पर सैलरी मिलती है। मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। अगर आप लोगों के किसी एक जगह पे, मान लीजिए छोटा सा एरिया है, छोटी सी Post Office है, वहाँ पे एक आदमी की जगह है और आपको एक ही तौर पर भर्ती किया गया, यानी कि आप सिंगल वहाँ पे जीडीएस के पद पर भर्ती हैं या फिर बीबीएम के पद पर भर्ती हैं, तो आपको पाँच घंटे का स्लैब मिलेगा। मतलब एक दिन में पाँच घंटे का काम करना होगा, जिसमें आपको लेवल टू मिलेगी। तो इसके तहत दोस्तों आपको सैलरी चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये पर मंथ मिलने वाली है। अगर मान लीजिए किसी एरिया में जो आपकी Post Office है वो थोड़ी सी बड़ी है, उसमें एक के साथ एक यानी कि दो बीपीएम को जगह मिलेगी, तो ऐसी कंडीशन में जब एक ही ऑफिस में दो बीपीएम काम करेंगे तब आपको चार घंटे का स्लैब लेवल वन के हिसाब से मिलेगा और आपको सैलरी बारह हज़ार मिलेगी। एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको बता दूं कि मान लीजिए आप लोगों की एक Post Office है इतनी छोटी सी, एक Post Office है इतनी बड़ी, इसके अंदर आपका एक ही आदमी काम कर रहा है, इसके अंदर आपके दो आदमी काम कर रहे हैं।
तो जो यहाँ पे एक आदमी काम करेगा इसको सैलरी मिलेगी लेवल टू के हिसाब से, और ये दोनों आदमी यहाँ काम कर रहे हैं दोनों को लेवल वन के हिसाब से सैलरी मिलेगी। उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। काम आपका है दिन में यहाँ पे अगर लेवल टू की बात करें तो पाँच घंटा एक दिन का, लेवल वन की बात करें तो चार घंटा एक दिन का। वहीं पे अगर हम बात करें एबीपीएम या डाक सेवक की तो उनको दस हज़ार मिलेंगे लेवल वन के हिसाब से, बारह हज़ार मिलेंगे लेवल टू के हिसाब से। यह हो गया आपका सैलरी का ब्यौरा। अब हम बात करेंगे कि आप लोगों की सैलरी में इंक्रीमेंट कितने होते हैं। तो दोस्तों आप लोगों के यहाँ पर दो इंक्रीमेंट होते हैं, केंद्र सरकार की ओर से दिए जाते हैं। एक होता है आपका जनवरी में, एक होता है आप लोगों का जुलाई के महीने में। दोनों इंक्रीमेंट आप लोगों की जो भी केंद्र सरकार डिसाइड करती है उसके अनुसार होते हैं, चार परसेंट, पाँच परसेंट, तीस परसेंट जो भी आप लोगों का होता है वो सेंट्रल गवर्नमेंट डिसाइड करती है, उसके अनुसार ही आप लोगों का इंक्रीमेंट इसमें लगता है। तीसरी चीज़, आप लोगों को दोस्तों यहाँ पे बोनस भी मिलता है। बोनस आपको हर दिवाली लगभग बारह से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये के लगभग आपको बोनस मिलता है, जो कि आपको हर साल मिलता है। तो यहाँ पे आप लोग निश्चिंत रहे, आप लोगों को यहाँ बोनस आपका कंफर्म है, हर साल आपको मिलेगा। सबसे महत्वपूर्ण बात कि आप लोगों की पर ईयर सैलरी कितनी इंक्रीज़ होती है। दोस्तों मान लीजिए अगर आपने बारह हज़ार पर शुरू किया है और ये आपने अगर ए बी पी एम का दस हज़ार पर शुरू किया है, हर साल बारह सौ से लेकर पंद्रह सौ रुपये पोजीशन यानी कि लोकेशन के हिसाब से आप लोगों की बढ़ती है। अगर आप सिटी वाले एरिया में बिलोंग करते हैं तो आपका यह हो सकता है चौदह पंद्रह सौ हो, गांव वाले एरिया से बिलोंग करते हैं हो सकता है बारह तेरह सौ हो। वहीं पे बात करेंगे इसमें तो इसमें भी आप लोगों की लगभग बारह से लेकर पंद्रह सौ के लगभग आपकी सैलरी बढ़ती है, यानी कि हर साल लगभग आपकी बारह सौ से लेकर पंद्रह सौ रुपये तक की सैलरी बढ़ेगी। ये आप लोगों का फाइनल है। तो आप लोग ऐसा अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर भर्ती होते हैं उसके दस साल के बाद आप लोगों की जो स्थिति होगी बहुत ही अच्छी और बेहतरीन स्थिति होगी, अच्छी सैलरी आपकी होगी। ये तो दोस्तों बात हो गई सैलरी की कि आप लोगों को post office GDS, ABPM और बीपीएम के पद पर कितनी सैलरी मिलेगी। दूसरी टॉपिक पर अगर हम चर्चा करेंगे तो वो होता है प्रमोशन का। मैं यहाँ पे आपको बता दूं दोस्तों, प्रमोशन के लिए आप लोगों के पास दो ऑप्शन होते हैं। पहला ऑप्शन तो आप लोग डिपार्टमेंट के हिसाब से प्रमोशन जो भी आप लोगों को मिलता है उसके हिसाब से चलिए, तो उसमें आप लोग एबीपीएम से अगर भर्ती होते हैं तो एबीपीएम से आगे जाके जब भी आप लोगों का उसमें टाइम लिमिट कंप्लीट होगा तो आपको बीपीएम बनाया जाएगा। तो बहुत लंबी प्रक्रिया है, इसमें बहुत समय लगता है। मैं आपको शॉर्ट तरीका बताता हूँ दोस्तों। चाहे तो आप बीपीएम से भर्ती हो जाएँ, चाहे तो आप एबीपीएम या डाक सेवक से भर्ती हो जाएँ, आप लोगों को तीन साल तक नौकरी करनी होगी। तीन साल की नौकरी करने के बाद आप डिपार्टमेंट एग्जाम के लिए क्वालिफाई कर जाओगे। <clears throat> डिपार्टमेंट एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद यहाँ से आपकी पोस्ट खुलती है एमटीएस की, यानी मल्टीटास्किंग स्टाफ की, जो वैकेंसी वर्तमान में एसएससी की ओर से कराई जाती है। आप लोगों ने शायद ध्यान दिया होगा, एसएससी एमटीएस की ओर से वैकेंसी होती है। उसके अंदर पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट सीएचएसएल के अंदर आती है। तो वहीं पे आपकी जो एमटीएस के पद होते हैं इसके लिए आपको डिपार्टमेंट एग्जाम मिलता है, जिसमें कंपटीशन बहुत ही कम होता है, क्योंकि यही लोग जो एबीपीएम बीपीएम वाले हैं यही लोग इसमें फाइट करते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों के सिलेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। ज़्यादातर देखा जाए तो जो पढ़ने वाला लड़का है वो यहाँ आसानी से सिलेक्शन ले जाता है, यानी कि तीन साल तक आपको यहाँ नौकरी करनी है, फिर आपको डायरेक्ट एमटीएस के पद मिल जाएगा। यह है आप लोगों का शॉर्ट तरीका प्रमोशन लेने का। तो दोस्तों तीसरा पॉइंट है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का। जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है, आप लोगों ने अपना अपना फॉर्म भरा है।
फॉर्म भरते समय आप लोगों ने जो भी डॉक्यूमेंट्स लगाए हैं वो सारे डॉक्यूमेंट्स तो आपको वहाँ देने ही होंगे। साथ में मैं आपको ये भी बता दूँ, जैसे कि आप लोगों की जो डॉक्यूमेंट है उसकी पूरी लिस्ट भी मैं आपको दिखा देता हूँ। फिलहाल आपको आप देख लें, नोटिफिकेशन में तो शायद कुछ दिया है, हाँ दिया है, आप लोग देख पा रहे होंगे। सबसे पहले आप लोगों को वहाँ पे आपकी टेंथ क्लास की ओरिजिनल मार्कशीट देनी होगी, आपको आपका आधार कार्ड देना होगा, आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट देना होगा, आपको अपना मूल निवासी देना होगा, आपको अपना पैन कार्ड देना होगा, आपको अपना फ़ोटो देना होगा, आपको अपना रोजगार पंजीयन देना होगा, आपको आपका जो पासिंग सर्टिफिकेट है, अगर आपका वैसे ज़्यादातर टेंथ क्लास का जो पासिंग सर्टिफिकेट होता है वो सेम होता है, अगर अलग है तो आपको वो भी प्रोवाइड कराना होगा। ये आपके वो डॉक्यूमेंट हैं जो आपको वहाँ पे लगेंगे। अगर विकलांग कोटा से सिलेक्शन हुआ है तो विकलांग का सर्टिफिकेट लगेगा, और जो भी आपका अदर आप लोगों का रिजर्वेशन लगता है उसके हिसाब से आपको वो लगाना होगा। ये है आपके वो डॉक्यूमेंट जो आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में मांगे जाएंगे, जिसमें फ़ोटो के बारे में आपको पता है, टेंथ की मार्कशीट पता है, आधार कार्ड पता है, पैन कार्ड पता है, मूल निवासी पता है। अब बात करेंगे हम कास्ट सर्टिफिकेट के ऊपर और रोजगार पंजीयन के ऊपर। दोस्तों रोजगार पंजीयन अगर आपने नहीं कराया है तो बिना समय ख़राब करते हुए आज या कल की डेट में ही रोजगार पंजीयन करा लीजिए, क्योंकि रोजगार पंजीयन आप लोगों को वहाँ पे पेश करना होगा, ज़रूरी है, आपको वहाँ देना होगा। तो कल ही कल में रोजगार पंजीयन बनवा लीजिए। बात करेंगे कास्ट सर्टिफिकेट की। तो दोस्तों यहाँ पे सवाल आता है कि स्टेट का कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा या फिर सेंट्रल का। तो मैं आपको यहाँ बता दूं दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को बिल्कुल डाउट करने की जरूरत नहीं है। जाति प्रमाण पत्र आप लोगों के पास अगर केंद्र का है तो आप लोग वो लगा दीजिए, अगर आपके पास राज्य का है तो आप लोग राज्य का जाति प्रमाण पत्र भी लगा सकते हैं। जैसे कि पिछले साल जो लड़के भर्ती हुए हैं, जो चार से पाँच लड़के पिछली बार सिलेक्ट हुए हैं, उनसे हमारी बात हुई थी। उन्होंने बताया है कि उन्होंने पिछली बार जो जाति प्रमाण पत्र सबमिट किया था वो उनका राज्य का था, यानी कि उन्होंने राज्य के जाति प्रमाण पत्र से ही उन्होंने अपनी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट किया था। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप लोग बिल्कुल डाउट मत कीजिए। अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट आपके स्टेट का है तो आप लोग स्टेट का लगा दीजिए। यदि आप लोगों के पास कास्ट सर्टिफिकेट सेंट्रल का है तो सेंट्रल का लगा लीजिए। ऐसा कुछ नहीं है कि अगर आपके पास स्टेट का है आपसे सेंट्रल का मांगा जाए या सेंट्रल का है तो स्टेट का मांगा जाए, क्योंकि पिछली बार चार से पाँच लड़के जो हमारे यहाँ के सिलेक्ट हुए हैं उनसे मेरी बात हुई थी। उन्होंने मुझे बताया कि उन्होंने कास्ट सर्टिफिकेट जो लगाया था वो मध्य प्रदेश राज्य का या फिर राजस्थान राज्य का लगाया था, वहाँ पे उनको मान्यता दी गई, उनसे केंद्र का सर्टिफिकेट नहीं मांगा गया। तो यदि आप लोगों ने राज्य का सर्टिफिकेट लगाया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, केंद्र का बनवा लिया है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, बस वहाँ पे आप लोगों की कास्ट प्रूफ होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पे लोग बिल्कुल डाउट मत कीजिए कि आपको केंद्र का ही चाहिए, राज्य का भी मान्य हो सकता है। जो सही फॉर्मेट है उस सही फॉर्मेट में ही आपका जाति प्रमाण पत्र मान्य किया जाएगा। तो बात करेंगे आप लोगों के मूल निवासी पे, अगर कोई कैंडिडेट अदर स्टेट से अप्लाई कर रहा है तो क्या होगा।
तो दोस्तों जब आप अदर स्टेट से अप्लाई करते हो तो आप लोगों का वहाँ पे अदर स्टेट के कोटा आ जाता है, तो आप लोगों को वहाँ पे राज्य जो भी आपका मूल्यवासी है वो आपसे नहीं मांगा जाएगा अगर आपका वहाँ सिलेक्शन होता है तो। वो अलग बात है कि आप लोगों का सिलेक्शन आप लोगों के स्टेट में हो तो आपको वहाँ पर देना पड़ेगा। तो ये हो गया आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की बातें। अब हम बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक कट ऑफ के ऊपर। वैसे तो दोस्तों कट ऑफ के ऊपर मैंने काफ़ी सारी वीडियोस बना रखी हैं जिसमें आप लोगों को मैंने बिल्कुल सही तरीका बताया है कि कट ऑफ आप लोगों का किस चीज़ के आधार पर देखा जाता है। फिर भी कट ऑफ से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा दोस्तों, आप लोगों की मेन होता है चॉइस फिलिंग। मेरे हिसाब से आप लोग चॉइस फिलिंग जितना अच्छे से करोगे सिलेक्शन आपका उतना अच्छा हो जाएगा। यहाँ पर काफ़ी सारी चीज़ें देखी जाती हैं, बी ओ ऑफिस में अप्लाई करना है, एस ऑफिस में अप्लाई करना है कि ए बी पी एम में अप्लाई करना सही रहेगा या बी पी एम में अप्लाई करना सही रहेगा, कौन सी हेड ऑफिस में अप्लाई करें, किस ऑफिस में अप्लाई करें, सारी बातें अच्छे से मैंने आपको चॉइस फिलिंग वाली वीडियो में समझाई है। दो से तीन वीडियो बनाई है दोस्तों, अगर आपने नहीं देखी है तो देख लीजिए, यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा। अगर आप ये वाली गलतियाँ करते हैं तो दोस्तों आप लोगों का सिलेक्शन अच्छे नंबरों पे होते हुए भी नहीं हो सकता, क्योंकि उसमें मैंने आपको काफ़ी सारी चीज़ें बताई हैं। यहाँ पे अगर आप इन चीज़ों को देखोगे, अगर मैं बात करूँ कट ऑफ के ऊपर तो दोस्तों देखो, अगर देखा जाए ओवरऑल यूपी को छोड़ के, अगर हम यूपी को छोड़ के देखें तो आपका जो कट ऑफ रहता है वो सतासी से लेकर तिरानवे के बीच में जाता है सामान्य और ओबीसी का। एस सी एस टी इन सब का जो कट ऑफ है अलग सी वीडियो बनाई है, देख लीजिए। अनुमान मैं आपको बता रहा हूँ कि लगभग आप लोगों का सामान्य ओबीसी का सतासी से तिरानवे के बीच में रहेगा और एस सी एस टी की अगर हम बात करेंगे तो आप लोगों का पिचासी से लेकर बानवे के बीच में आप लोगों का जो कट ऑफ है वो ज़्यादातर देखने को मिलता है। किसी किसी केस में पिचासी से नीचे भी जा सकता है, किसी किसी केस में बानवे से ऊपर भी जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर 80% जो कट ऑफ रहा है वो आप लोगों का इस हिसाब से देखने को मिलता है। डिटेल में मैंने कट ऑफ की वीडियो बनाई है, हर एक डिस्ट्रिक्ट की इसमें कवर किया है, लिंक मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन में, जरूर देख लीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है क्योंकि Post Office के ऊपर पूरे भारत में सबसे बड़ा कवरेज हमारे चैनल की ओर से है, सबसे ज़्यादा लोग हमसे जुड़े हैं, तो आपसे गुजारिश होगा हमसे जुड़े रहें। Post Office की कोई भी खबर आती है, कोई भी डाउट होता है, बेझिझक आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में या फिर कमेंट करके या हमें पर्सनली व्हाट्सएप पर मैसेज करके पूछ सकते हैं। आपसे गुजारिश होगा आपकी जितनी हो सकेगी उतना समाधान किया जा सकेगा। साथ ही आपको बता दूं, ग्रुप्स जो होते हैं वो सारे दिन तो ओपन नहीं कर सकते क्योंकि सभी लोग मैसेज करते हैं, ज़्यादातर इरीटेट हो जाते हैं, इसलिए आप लोगों के लिए दिन में एक घंटा या आधे घंटे के लिए हम ग्रुप ओपन करते हैं, उसमें आप लोग अपने अपनी पॉइंट्स पर डिस्कशन कर सकते हैं। साथ ही आपसे गुजारिश होगा दोस्तों, जितना हो सके वीडियो को शेयर किया कीजिए, लाइक किया कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत बड़ी गलती कर रहे हो, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑल कर लो, क्योंकि इससे बेस्ट चैनल Post Office भर्ती के लिए आपको नहीं मिलेगा।